Hello Everyone, मैं ना पिछले दो दिनों से रिसर्च कर रहा था अपकमिंग न्यू लैपटॉप्स के बारे में और रिसर्च करते समय ना मुझे ये पता चला कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू में नए बजट gaming laptops में भी आपको मक्स स्विचिंग का ऑप्शन देखने मिलने वाला है। तो मैंने सोचा कि भाई ये एकदम राइट टाइम है इस टेक्नोलॉजी को एक्सप्लेन करने का, क्योंकि अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू में gaming laptop लेने वाले हो तो इस टेक्नोलॉजी के बारे में आपको मालूम होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए, आज हम कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। Now with that said, let's get down to the business. तो दोस्तों आपको पता होगा कि gaming laptop में ना हमें टोटल दो जीपीयू देखने मिलते हैं। पहला हमारा इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड जिसे हम आईजीपीयू या फिर एपीयू भी कहते हैं, और दूसरा एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड जो कि थर्ड पार्टी से आता है, जैसे कि एनवीडिया के R T X G T X series वाले हो गए, ए एम डी के रेडॉन या फिर आर एक्स सीरीज वाले ग्राफिक्स कार्ड आपके लैपटॉप में आपको देखने मिल सकते हैं। लेकिन हमारे लैपटॉप का जो डिस्प्ले होता है ना, वो डिस्प्ले इन दोनों में से किसी एक को ही कनेक्ट होता है। एग्जाम्पल के लिए मेरे पास जो एसर एस्पायर सेवन है, इसका जो डिस्प्ले है ना वो इसके आई जीपीयू से कनेक्टेड है। अब इस केस में ना एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, आप जितने भी गेम्स वगैरह खेलते हो या फिर हेवी रेंडरिंग के टास्क वगैरह करते हो ना, वो सारा का सारा काम आपके डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड में होता है, क्योंकि आपका आई जीपीयू उतना ज्यादा पावरफुल नहीं होता। लेकिन आपका जो लैपटॉप का डिस्प्ले है ना वो आई जीपीयू को कनेक्ट होने की मदद से आपका ग्राफिक्स कार्ड जितने भी फ्रेम्स निकालेगा या फिर जितने भी परफॉर्मेंस आपको निकाल के देगा ना, वो आपके डिस्प्ले तक पहुंचाने के लिए आपके ग्राफिक्स कार्ड को आई जीपीयू से होकर जाना पड़ता है। तो यहाँ पर ना आपका जो आई जीपीयू है ना वो कमजोर होने की वजह से ना थोड़ा बहुत यहाँ पे बॉटलनेक का इशू आपको देखने मिलता है, आपको फ्रेम ड्रॉप्स या फिर स्टटरिंग का इशू यहाँ पे देखने मिलता है। वेल, ऐसे भी कुछ लैपटॉप्स आते हैं मार्केट में जिनका डिस्प्ले ना डायरेक्टली आपके डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड से कनेक्टेड होता है। इसकी मदद से ना आपके लैपटॉप में परफॉर्मेंस तो काफी बढ़िया मिलेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन लैपटॉप का जो बैटरी बैकअप होगा ना उस पर काफी ज्यादा असर पड़ेगा, क्योंकि जो आई जीपीयू होता है ना वो काफी लो पावर्ड और लो कॉन्फ़िगरेशन वाला आपका लैपटॉप में पार्ट होता है, और जो डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड होता है ना वो हाई पावर होने की मदद से ट्वेंटी फोर बाय सेवन आपके लैपटॉप के डिस्प्ले को पावर देने के लिए वो चलता रहेगा, और इसी वजह से ना आपके लैपटॉप की बैटरी बैकअप जो है वो बहुत ज्यादा डाउन होती है।
फिर अपना काम खल्लास।
तो इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है mux switch. दोस्तों ये जो स्विच है ना ये करता क्या है बेसिकली आपको अब तक समझ में आ गया होगा। मान लो कि आप जब भी हेवी वर्क वगैरह करते हो तो ये mux switch जो है ना आपके डिस्प्ले को डायरेक्टली कनेक्ट कर देता है आपके ग्राफिक्स कार्ड से, और अगर आप कोई लो टास्क वगैरह कर रहे हो ना तो उस केस में आपके डिस्प्ले को ये आई जीपीयू से कनेक्ट कर देगा। और इस तरीके से ना अगर आपके लैपटॉप में mux switch होगा ना तो आपको एक ज्यादा कंट्रोल मिलता है आपके हार्डवेयर के ऊपर, और आप अपने gaming laptop के पूरे पूरे मजे उठा सकते हो। लेकिन दोस्तों इसका एक छोटा सा डिसएडवांटेज भी है। मान लो कि आपने mux switch का यूज करके आपके डिस्प्ले का जो आउटपुट सोर्स है उसे चेंज करके ग्राफिक्स कार्ड में लाया या फिर आई जीपीयू में लेकर आए, तो एवरी टाइम आपको कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना पड़ता है इस इफेक्ट को एक्टिवेट होने के लिए। वेल, mux switch को और भी इंप्रूव किया जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अभी के टाइम पे ना ये ज्यादा लैपटॉप्स में अवेलेबल नहीं था, सिर्फ आपको प्रीमियम gaming laptop में ये वाला ऑप्शन देखने मिलता था। बट अभी जो नए लैपटॉप लॉन्च होने वाले हैं ना बजट सेक्शन में, मतलब सत्तर अस्सी हजार रुपए के रेंज वाले लैपटॉप में, आपको वहां पर भी mux switch का ऑप्शन देखने मिलने वाला है। तो अगर आप ऐसे लैपटॉप को चूज करते हो ना तो आपको परफॉर्मेंस तो अच्छी मिलेगी ही मिलेगी, उसी के साथ आपको एक अच्छा बैटरी बैकअप भी देखने मिलेगा, क्योंकि आपके पास हार्डवेयर को कंट्रोल करने के ज्यादा ऑप्शंस होंगे। वेल गाइस, mux switch का एक और अल्टरनेटिव ऑप्शन भी आता है, लेकिन वो जो ऑप्शन है ना वो सिर्फ और सिर्फ एनवीडिया के ग्राफिक्स कार्ड वाले लैपटॉप्स में आपको देखने मिलता है। उसका नाम है एनवीडिया का advanced optimus. अब ये जो ऑप्शन है ना ये बेसिकली करता क्या है, mux switch को ही रिप्लेस करने का काम करता है, लेकिन ये जो काम करता है ना ये सारा का सारा सॉफ्टवेयर बेस होता है और इसमें सिस्टम को रिस्टार्ट वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ती। वेल, ये कभी काम करता है कभी नहीं करता है, मैंने पर्सनली चेक नहीं किया है और जहां तक मुझे पता है ये सिर्फ एनवीडिया के ग्राफिक्स कार्ड के ऑप्शन के साथ आता है। ए एम डी के साथ जो ग्राफिक्स कार्ड आता है ना उसमें ऑप्शन है या नहीं मुझे नहीं पता है। अगर आपको पता है तो आप मुझे कमेंट करके उसके बारे में बता सकते हो। Well guys, I really hope कि आपको mux switch के बारे में कुछ नया जरूर पता चल गया होगा, आज कुछ नया सीखने मिला होगा आपको। अगर ऐसा हुआ है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसे ही और वीडियोज के लिए। और भी आपको कुछ क्वेरीज है या फिर और भी कोई कंसेप्ट आप जानना चाहते हो then comment down below, मैं उसके ऊपर डेफिनेटली वीडियो बनाने की मेरी पूरी कोशिश करूंगा। ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताइए। हमारे अदर सोशल मीडिया चैनल्स और शॉर्ट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अभी तक आपने नहीं किया है तो, ऑसम कंटेंट देखने के लिए। गाइज, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching. I will see you in the next one.